मेरे साथ ही और महाराष्ट के फाइनांस और पॉरेस्ट मिनिस्टर श्री सुधिर्मुन गंटिवार जी सनमानिय आनन महेंद्र जी, राजी उदुबे जी, पुल्धास यारगोप जी यहाँ पर उपस्तित सभी बहनुर भाईयो मैं सबसे पहले महेंद्रा गुरूप का बहुत-बहुत अभिनंदन करना चाहता हूँ कि उन्होंने 2007 से एक बड़ा ही महत्वपूर्ण मिशन अपने हाथ में लिया और एक करोड़ तीस लाख भुक्षो का रोपन देश में उन्होंने किया और इस साल भी करीब दस लाख से ज़्यादा गुरुक्षो का रोपन बहिंद्रा गुरूप के और से होने वाला है अनन जी मैं आपको पताना चाहता हूँ कि हमारे वनमंत्री सुधिर भुनगंटिवार जी इन्होंने वन विभाग का कारियभार जब लिया तो उसके बाद ये तय किया कि महाराष्ट्र को हम लोग एक नया ग्रीन कवर देंगे आप जानते हैं कि जर्मनी जैसे देश में उनका एक तिहाई जो हिस्सा है वो बनच्छा दित है और महाराष्ट्र अगर हम आज विचार करें तो करीब 21 प्रतिशत हमारे आपर फॉरेस्ट है और हमने तयक किया है कि पाच वर्षों में हम उसको 33 परसेंट पर ले जाना चाहते हैं और इस हेतु से एक नया मिशन हमने हाथ में लिया और यह डिसाइडेट कि विल प्लांट 50 क्रोड ट्रीज पचास क्रोड रुक्षों का रूपन हम लोग करेंगे और यह करते समय कई बार सरकारों के ओपर यह आरोप होता है कि सरकार के विभाग एक बार खड़ा कोते हैं और हर साल उसी में जाड लगाते हैं तो हमने का ऐसे पेड हम नहीं लगाएंगे पहली चीज यह तहकी कि दो साल से चोटा पेड में लगाएंगे कि जब दो साल का पेड लगता है तो उसका सरवाइवल का रेट जो होता है इस मोर दर 80 परसंट है दूसरा यह तहकी कि एवरी सिंगल ट्री प्लांटेड विभी जियो टैग इसका जियो टैगिंग और एक ब सब्सक्राइब कर दो करोड पेड हम लगाएंगे असामने तैग किया और मैं सुधिर जी का अभी नंदन इसलिए करना चाहता हूं कि इसको मिशन मोर के उन्होंने लाया और पिछले साल एक दिन में दो करोड नहीं दो करोड चालिस लाग पेड हमने लगा है और अलग लग प्रकार के पाच लिम्का बुक अफ रिकॉर्ड में हमारी वहाँ पर रिजिस्ट्रेशन हुआ और उन्होंने हमको सर्डिफेट दिया इस साल चार करोड पेड लगाने का निरणे हुआ और जैसा सुधिर जी ने कहा है कि यह चार करोड से ज्यादा पेड इस साल लगेंगे अगला साल ज्यादा महतोपून है और आपके लिए इसलिए महतोपून है कि हमको पहले है पता है आपका लखी नंबर क्या है और इसलिए हमारा अगले साल का टार्गेट है 13 करोड अब 13 करोड पेड अगले साल लगाएंगे और खुल मिलाकर उसके अगले साल बचा हुआ टार्गेट हम कम्प्रीट करेंगे और इसके लिए उतने गड़े तयार करना, डर्सरीज में उतने पेड तयार करना, यह सारी चीज़े, बिल्कुल अठीक डंग से हमने किये, उन पेड़ों को हम ट्रैक करते हैं, और हमारा भी rate of survival, यह इसी दर्मियान का अलग अलग जगा अलग अलग है, बट मिनिमा में 65% और कई 80-85% तक भी हमारा rate of survival गया है, तो मुझे लगता है कि महिंद्रार का जो मिशन है, यह महाराच सरकार के मिशन के साथ, एलाइन करके, हम महाराच के मिशन को आगे ले जा सकते हैं, हम सभी लोग जानते हैं कि, आज सबसे बड़ी समस्य अगर कोई होगी, तो परियावरण की है, हम लोग लगातार सुखा जलते हैं, पर यह सुखा कोई नेचर ने डिया हुआ नहीं है, यह मानो निर्मित है, क्योंकि हमारी जल, जमीन और जंगल, यह तीन चीजों का सववर्धन जब तक हम नहीं करेंगे, तब तक हम परियावरण का संतुलन दई रख सकते हैं, और महाराष्ट सरकार ने इन तीनों चीजों को एकदम अपने फोकस पे लिया है, और हमारा आजेंडा पिछले दो ढ़ाई सालों में उसी के ओपर चल रहा है, जल के लिए हमने वाटरशेड का डेवलप्मेंट शुरू किया, और जल्यूक्ति शिवार इस हमारी योजना के तहट इतने बड़े पैमाने पर काम हुआ, आपको आशिर होगा कि पिछले वर्ष महाराष्ट में 5000 टैंकर हमको पानी देने के लिए लगते थे, इस वर्ष हमने केवल 500 टैंकरों से पानी दिया है, और हमारे करीब 11,000 गाओ इस साल के अंतक ये सुखा मुक्तों होंगे, औ उन गाओं को जितना पानी लगता है, उतने पानी का कंदर्विशन उनी गाओं में वो करेंगे और सस्टेनिबली उसको यूज़ करेंगे, और हम लोग अगले दो सालों में और 10-11,000 गाओं इस प्रकार से सस्टेनिबल करना चाहते हैं, तो पानी के मामले में भी हमने ये पता ही किया कि हमारी जो वाटर बॉडिस है, उन वाटर बॉडिस को हम कंदर्व कर रहे हैं, नमामी चंदरभागा जिसका उलेख सुधिर जीन ने किया, एक बड़ा अच्छा फ्लैक्षिप प्रोजेक्ट उन्होंने हाथ में लिया है, और जो हमारी धीमा नदी है, जो पं जो गंदगी उसमें जाती है, केवल ट्रीटेड वाटर उसमें जाए, इसकी वेवस्ता हम कर रहे हैं, और नदी के किनारे बड़े पैमानी पर हम लोग रुक्षा रोपन करेंगे, और जैसा हम सभी जानते है कि अगर नदी के किनारों पर हम रुक्षा लगाएंगे, तो व हमारी नदीया जो है, वो सस्टेनेबली बहेगी, और ये करते समय, चुकि उसके आसपास किसानों की खेती होती है, और किसानों का आय का जरिया ये खेती होती है, तो ये नहीं चाहता कि वहाँ व्रुक्ष लगाएं, लेकिन अगर हम उसको अर्टिकल्चर का अल्टरनेटि भी होगी, आज वो नॉर्मल क्रॉप लेते हैं, उससे ज्यादा आमदरी उसको अर्टिकल्चर के मात्यम से हो सकती है, तो इसका भी बड़ा प्रुहत प्लान हम लोगों ने तैयार किया है, कोकर में भी पाच नदियों का पुनरुत जीवन हम लोग कर रहे हैं, तो जल का भ सालु में या हमारे तालाबों में चला जाता है, और एक सेटिंग के करण वहां का वाटर स्टोरेज भी कम हो जाता है, और उसका प्रवह भी बदित होता है, तो हम लोग एक कंपलिट डिसिल्टिंग करें, और हमने यसी योजना तेयार किये कि डिसल्ट करके वाटाम, जो वहां पर गया इवी शिल्ट है बहुत प्रड़क्टिव शिल्ट है वह अगर सिल्ट अगर आप किसान की खेती में डाल दे तो तीन-चार साल उसको रासायनिक खत यूज करने के आवशक्ता नहीं है तो रासायनिक खादों से भी उसको मुक्ति बिल सकती है तो एक बुरहत का साथ जंगलों को इस प्रकार से रुक्षा रोपन के माध्यम से रिकलेम करने का काम हमने किया है मुझे ऐसा लगता है कि बढ़ा ही प्रहत कारेक्रम हमने हाथ में लिया है और हमारे सुधिर जी ने इसमें बहुत एहम भूमिका निभाते हुए एक बढ़ा ही मिशन मोर उसक अपनी शमता के अनुसा इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं आपने तो हमसे पहले ही यह कारेक्रम शुरू किया है तो आप तो इस कारेक्रम में बहुत सालों से आज तक आप काम करते आये हैं अब मुझे लगता है कि आपका यह कारेक्रम और बुरहद हो और हमारी इस टार के से निभाया है आप के वल गाडिया या ट्रैक्टर बनाने वाले लोग नहीं है तो उसके साथ साथ परियावरण का विचार करने वाले भी लोग है और मैं यह चाहता हूं कि इसी प्रकार से अपनी को अगर हमारे सारे उद्योजक समझे तो हमारा देश बदलने में बहुत समय नहीं लगेगा लेकिन आप विलेश ट्रांस्फरमेशन में भी हमको साथ दे रहें बड़ा एक बुरहत कारिक्रम हमने हाथ में लिया हुआ है अलग-अलग प्रकार के आपके जो इनिशेट्यूज है यह निश्चित ही काबिले तारीफ है महाराश सरकार के और से महिंद्रा ग्रूप का बहुत-बहुत अभिनंदन करना चाहता हूँ और अपेक्षा वेक्ट करता हूँ कि इसमें और तेजी आप लाएंगे इसमें और बड़ोत्री आप करेंगे और हम सब लोग मिलकर हमार जितना लिया कम से कम उतना वापिस किया ये अगर हम कर पाए तो मुझे ऐसा लगता है कि अपने जीवन में ये हिसाब अगर ठीक हो जाए तो इससे बड़ा कोई दूसरा हिसाब नहीं होता और वो ठीक करने के लिए आपकी मदद निश्चित रूप से होगी मैं आपका बह बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ महिंद्र हरियाली इस इनिशेटिव को बहुत बहुत शुब कामनाय देता हो और अपने शब्दों को विराम देता हो जै हिन जै महाराष्ट्रा